नमस्कार मृत्वाशी के खास कारिक्रम एस्ट्रोभाशी में आप सभी का स्वागत है। ताके उत्तार्त में इस्टियों में कुछ बदलाव देखने को मिलेगा। का आगमन होता रहेगा। कर्क वालों को महनत के अनुसार फल की प्राप्ती होगी कारिस्थल पर बॉस आपके काम की तारिफ करेंगे। नई काम की शिर्वात के लिए समय अच्छा है लेंदेन में साब्धानी बरते। कर्याराशी के जातकों के लिए सप्ता सुखत दिखाई दे रहा है। कर्यार में जबर्दर सफलता प्राप्त होने के आसार है। बिजनस वालों को थोड़ा सतर्क रहना होगा। आएव में ब्रध्धी की संभाफना है। कर्याराशी वाले लोगों के लिए खर्चों की अधिकता रहेगी। लड़ाई जगडा करने से बचे कर्च लेना पड़ सकता है। किसी पुराने दोस्त से मुलाकात हो सकती है। कारिस्थल पर बॉस आपसे नाराज हो सकते हैं। खान-पान का विशेश ध्यान रखें। तुलाराशी वाले लोगों के लिए किसी भी काम में सफलता पाने के लिए महनत आधिक करने पड़ेगी। कारिस्थल पर आन्य कर्मचारी आपके काम को विगारने की कोशिच कर सकते हैं। इसलिए सतर्क रहें। नया वाहन खरीदने की योच ना बन सकती है। मगर राशी वालों की आयब में व्रद्धी हो सकती है। नय काम की शुरुवात के लिए समय अच्छा है। यात्रा से लाब प्राप्त होने के आसार रहेंगे। कोई बड़ी उपलब भी हासिल हो सकती है। कुम्द राशी वालों के जातकों के लिए ये समय अनुकूल दिखाई दे रहा है। इस दौरान आपको भागे का पूरा सांथ लेगा। लेकिन लव लाइफ में तनाव की स्कती बनी रहेगी। कारिस्थल पर मान सम्मान की प्राप्ती के आसार रहेंगे। में राशी वालों के लिए सबता कुछ परिशानी भरा रह सकता है। खर्चिया चानक से बढ़ सकते हैं। कूट का चैरी के चक्कर लगने के आसार दिखाई दी रही है। इसलिए किसी भी तरह के बात विबाद में पढ़ने से बचे। इसी के साथ आज के अस्ट भाशी में वस इतना ही। अगर आपके कोई परिशानी या सवाल है तो हमें जरूर बताएं कमेंट बॉक्स के जरीए। हम अगले हफ़ते फिर लोटेंगे आपके दिन से जोड़ी बातों के साथ तब तक के लिए आप देखते रहें म्रदुभाशी न्यूज।